नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए सबसे तेज और सबसे पहले। तो दोस्तों, इसमें हम बात करने वाले हैं एक और नई वैकेंसी के बारे में। पदों की संख्या दोस्तों इसमें कितनी है? दोस्तों पदों की संख्या इसमें बहत्तर है। और इसके अलावा दोस्तों आयु सीमा क्या है उस पर भी बात करने वाले हैं, अठारह से लेकर पच्चीस तक है। योग्यता दोस्तों इसमें जो रखी गई है वो दसवीं पास इसमें आवेदन कर सकते हैं। और सब कुछ जानेंगे दोस्तों इसमें, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बाकी इसकी जो पीडीएफ है दोस्तों वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आपको कहाँ आवेदन करना है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप आसानी से दोस्तों वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं ये वैकेंसी है कहाँ। दोस्तों ये निकली है वीएसएफ में वैकेंसी निकली हुई है और ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि दोस्तों उनतीस दिसंबर रखी गई है। तो उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस इसके लिए दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि रखी गई थी, रखी गई है। इसकी पीडीएफ आपको बाकी टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो वैकेंसी की बात कर लेते हैं कहाँ कहाँ कितनी कितनी है। महिलाओं के लिए भी इसमें कुछ, कुछ पद हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एएसआई की पोस्ट आई हुई है। एएसआई की सिर्फ एक ही पोस्ट है। HC carpenter, head constable, plumber, SC मतलब हेड, हेड कांस्टेबल है। और बाकी सभी, और बाकी जीडी के लिए भी आई हुई है, कांस्टेबल के लिए आई हुई है यहाँ पर ज़्यादातर। तो कांस्टेबल के लिए जो वैकेंसी इसमें लगभग पैंसठ पोस्ट कांस्टेबल के लिए है, ज़्यादा और कम पोस्ट है। बाकी जैसे एएसआई है, बाकी हेड कांस्टेबल है, इनके लिए कम पोस्ट है। बाकी सैलरी यहाँ पर दिया हुआ है, पाँच लेवल का वेतनमान आपको यहाँ भी दोस्तों मिलने वाला है। लगभग की शुरुआत में चालीस हज़ार लगभग आपकी सैलरी इसमें बनने वाली है एएसआई में, जो आपको दोस्तों सहायक समाज कल्याण अधिकारी में मिलेगी उत्तराखंड में। जो और बाकी जो बीपीडीओ लेवल की सैलरी है वो यहाँ पर हेड कांस्टेबल बनने पर आपको यहाँ मिलने वाली है, उससे भी थोड़ा बढ़कर। तो आपको जाना कहाँ पर है दोस्तों लॉगिन रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ पर आपको जाना है। और बाकी ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके पहुँच जाएंगे। बाकी यहाँ पर नेशनलिटी सिटीजनशिप भी दिया हुआ है, तो भारतीय सब ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें जो आयु सीमा रखी गई है लगभग लगभग सभी में अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल के बीच में अगर आपकी आयु सीमा है तो आप दोस्तों इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आगे है यहाँ पर बाकी जो एस सी एस टी हैं उनको दोस्तों पाँच वर्ष की छूट दी गई है, तो तीस तक कर सकते हैं। बाकी जो ओ बी सी हैं वो अट्ठाईस तक कर सकते हैं, तो बाकी उनके लिए तो और फ़ायदा हो गया इसमें, वो सभी आवेदन कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, महत्वपूर्ण बिंदु पर ही बात करेंगे। तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन दोस्तों इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पर एएसआई की ड्राफ्टमैन ग्रेड थर्ड, तो दसवीं पास आपको होना चाहिए। और इसके अलावा diploma course draftsmanship civil from industrial training institute, तो यहाँ से आपका ये होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एससी कारपेंटर यानी कि हेड कांस्टेबल के लिए दोस्तों दसवीं पास के साथ आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। प्लम्बर के लिए भी दसवीं पास के साथ आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर।
और बाकी दोस्तों कांस्टेबल लाइनमैन के लिए भी आपके यहाँ पर दसवीं पास के साथ इलेक्ट्रिशियन वायरमैन ऑफ लाइनमैन यहाँ से भी आपका इंस्टीट्यूट का ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। बाकी दोस्तों फिजिकल के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, हाइट कितनी रहेगी इसमें, तो हाइट मांगी गई है यहाँ पर मेल के लिए एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। बाकी जो मेल के लिए है अस्सी सेंटीमीटर छाती होनी चाहिए, पिचासी सेंटीमीटर फुला के होनी चाहिए। महिलाओं का ऐसा कुछ नहीं होता इसमें छाती वगैरह यहाँ पर लिखा हुआ है। बाकी वेट एज, एज पर ये मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पर दिया हुआ है। अगला है यहाँ पर कारपेंटर के लिए थोड़ी जो कांस्टेबल वाली पोस्ट है उनके लिए थोड़ा कम रखी गई है, हाइट भी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखी गई है। और महिलाओं का वेट यहाँ पर छियालीस के जी यहाँ पर दिया हुआ है। और कांस्टेबल जो और पोस्ट आई है यहाँ भी कमी है हाइट, और महिलाओं के लिए वेट भी यहाँ पर दिया हुआ है छियालीस के जी। बाकी आँखें आपकी सही होनी चाहिए, सब इसमें बताया गया कि सिक्स बाई सिक्स आँखें होनी चाहिए करके। अगला है टैटू दोस्तों, जो आर्मी में चलता है वही टैटू यहाँ भी आपका चलेगा। अगला है यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बिंदु पर ही बात करेंगे। बाकी दोस्तों सिलेबस के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, तो जो सब इंस्पेक्टर एएसआई का है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का जो सिलेबस है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो दो घंटे की कुल मिला के परीक्षा आपकी होने वाली है। जनरल इंग्लिश के बीस क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं, जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स, इसके अलावा टेक्निकल सब्जेक्ट के साठ मार्क्स इसमें होने वाले हैं। तो सौ नंबर की दोस्तों ये परीक्षा आपकी होने वाली है और टाइम है दो घंटे का। बाकी कांस्टेबल के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, रीजनिंग आने वाली है इसमें और जनरल अवेयरनेस आने वाली है और टेक्निकल सब्जेक्ट के भी क्वेश्चन इसमें होने वाले हैं। तो बाकी फिजिकल दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया है, तो फिजिकल के बारे में नहीं बताया था, बाकी क्वालिफिकेशन ये सब कुछ। बाकी दौड़ भी इसमें होने वाली है, तो दौड़ के बारे में इसमें दिया हुआ है कि दौड़ कितनी रहेगी। तो 1.6 किलोमीटर 10 मिनट में आपको पूरा करना है, बहुत ज़्यादा टाइम है। और बाकी जो स्टैंडिंग बोर्ड जंप ये चार फीट छः इंच है, क्लियर द डिच छः फीट का है, जो गड्ढा होता है छोटा सा पार करना होता है। और बाकी जंप एंड रीच ये भी सात फीट का रखा गया है। बाकी महिलाओं के लिए सोलह सौ मीटर दौड़ में बारह मिनट का समय दिया है। बाकी ये सब कुछ इसमें दिया हुआ है, तो आप विज्ञप्ति देख सकते हैं। अगला है प्लम्बर के लिए, इनके लिए भी लगभग लगभग वही रखा गया है, थोड़ी लॉन्ग जंप इनमें ज़्यादा मांगी है और महिलाओं के लिए दौड़ इसमें थोड़ी कम मांगी है, आठ सौ मीटर दौड़ना है चार मिनट में। और बाकी नौ फीट का जो गड्ढा जो गड्ढा होता है वो तीन चांस में, बाकी एक ही चांस में सभी कर ही लेते हैं। तो बाकी मेडिकल भी होगा बाद में, इसका सब कुछ बताया गया है, मेडिकल भी इसमें होने वाला है। How to apply दोस्तों, अप्लाई कैसे करना है, तो पंद्रह तारीख से इसके लिए फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं। तो फॉर्म भर सकते हैं आप उनतीस दिसंबर तक, यहाँ पर बताया गया उनतीस दिसंबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं रात के बारह बजे से पहले तक। बाकी सौ रुपये दोस्तों इसमें आपकी फ़ीस लगने वाली है। तो ये थी आज की जानकारी दोस्तों, बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों एक बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।